देश वास्यों ने मुझ पर बहुत बड़ी कृपा की है भारतिये जंता पार्टी पर बहुत बड़ी कृपा की है एंडिये पर बहुत बड़ी कृपा की है मैं 140 करोड देश वास्यों का पुना आभार व्यक्त करता हूँ विख्सिद भारत के हमें निरंतर बड़े फैसले लेने हैं भारत के उजबल बविश के लिए उत्तम फैसले भी लेने हैं ये भारत के समिधान पर अटूट निश्ठा की जीत है ये विख्सिद भारत के प्रण की जीत है भारत माता की जै जगनात आपका ये स्नेह आपका ये प्यार इस आशिरवात के लिए मैं सभी देश वाश्यों का रणी हूँ आज बड़ा मंगल है और इस पावन दिन एंडिये की लगातार तीसरी बार सरकार बननी तय है हम सभी जनता जनारदन के बहुत आभारी हैं देश वाश्यों ने भाजबा पर एंडिये पर पूर्ण विश्वास जताया है आज की ये विजय दुनिया के सबसे बड़े लोगतंत्र की जीत है ये भारत के समिधान पर अटूट निष्ठा की जीत है ये विख्षिद भारत के प्रण की जीत है ये सबका साथ सबका विकास इस मंत्र की जीत है ये एक सो चालीस करोड भारतियों की जीत है भाई और बेनों मैं आज देश के चुनाव आयोग का भी अभिनंदन करूंगा चुनाव आयोग ने दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव इतनी कुसलता के साथ संपन्द कराया करीब सो करोड मतदाता ज्यारा लाग पुलिंग स्टेशन देड करोड मतदान कर्मी पच्पन लाग बोटिंग मशिन है हर करमचारी ने इतनी प्रचंड गर्मी में अपने दाईत्व को बखुबी निभाया हमारे सुरक्षा कर्मियों ने अपने करतव्य भाव का शानदार परिचय दिया भारत के चुनाव प्रोसेस चुनाव के इस पूरे सिस्टिम और चुनाव प्रक्रिया की क्रेडिबिलिल पर हर भारतिय को गर्व है इस केल पर चुनाव का इस एफिजन्सी के साथ चुनाव का दुनिया में कहीं कोई उदारन नहीं है और मैं बेश्वाचियों को कहूंगा मैं इन्फ्लियंसर्स को कहूंगा मैं ओपिनियन मेकर्स को कहूंगा कि भारत की लोगतंत्र में यह चुनावी प्रक्रिया की ताकत है एफिशन्सी है यह अपने आप में बहुत बड़ा गवर्व का विशह है भारत की पहचान को चार चान लगाने वाली बात है और ऐसे जो भी लोग है जो दुनिया में अपनी बात पहुँचा सकते हैं हुँन सबसे मैं आगर करूँगा कि भारत के लोगतंत्र के सामर्थ को विश्व के सामने बड़े गर्व के साथ हमने प्रस्तूत करना चाहिए इस बार भी भारत में जितने लोगों ने मतदान किया वो अनेक बड़े लोगतंत्रिक डेशों की कूल आबादी से भी ज़्यादा है जम्मू कश्मीर के मतदाताओं ने इस चुनाव में रिकॉर्ड वोटिंग कर अभूत पुर्व उद्सा दिखाया है और दुनिया भर में भारत को ब्रदाम करने वाली जो ताकत हैं उनको आइना दिखा दिया है मैं देश के हर मतदाता को जनता जनार्दन को विजय के इस पावन परवपर आदर पुर्वक नमन करता हूँ मैं देश भर के सभी दलों सभी उमिद्वारों का भी अभिनंदन करता हूँ सभी की सक्रिय भागिदारी के बिना लोग तंत्र की विराठ सपलता संभव नहीं थी भाजपा के एंडिये के हर कारकरता साथी को भी मरदय से धन्यवाद करता हूँ साथ्यों राज्यों में जहां भी विदान सभा के चुना हुए वहां पर एंडिये को भव्यम विजय मिली है चाहे वो अरुनाचल प्रदेश हो आंदर प्रदेश हो ओडिसा हो या फिर सिक्किम और इन राज्यों में कॉंग्रेस का सुप्रा साब हो गया है मेरे पाद डीटेल तो नहीं है लेकिन साथ उनको जमानत बचाना भी मुश्किल हो गया होगा भाजपा उडिसा में सरकार बनाने जा रही है और लोगसभाज चुनाओं में भी उडिसा ने बहतरीन प्रजर्शन किया है ये पहली बार होगा जब महाप्रभु जगनाती धर्ति पर बीजेपी का मुख्य मंत्री होगा बीजेपी ने केरला में भी सीट जीती है हमारे केरल के कायर करताओं ने बहुत बलिदान दिये है कई पीडियों से वो संगर्थ भी करते रहे जन सामान्य की सेवा भी करते रहे और पीडियों से मैं सालों से नहीं कह रहा हूँ पीडियों से जिस ख्षन का इंतजार किया वो आज सफलता को चूमने लगी है तेलंगना में हमारी संख्या दोगुणा हो गई है मद्द प्रदेश, गुजरात, चतिश गार्ड, डिल्ली, उत्राखन, हिमाचल ऐसे कई राज्जों में हमारी पार्टी ने लगभग क्लीन स्विप किया है मैं इन सभी राज्जों और अरुनाचल प्रदेश, ओडिसा, आंधर प्रदेश और सिक्किम बिदान सभा के मद्दाताओं का भी विशेश आभार व्यक्त करता हूँ मैं इन राज्जों की जन्ता को भी स्वाद दिलाता हूँ कि केंदर सरकार आपके विकास के लिए कोई कोड कसर बाकी नहीं छोड़ेगी आंधर प्रदेश में चंदर बाबु नायडू जी के नेत्रुत्व में एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है बिहार में नितिश बाबु के नेत्रुत्व में भी एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है साथियों दस वर्ष पहले देश ने बदलाव के लिए जना देश दिया था तब देश ने हमें कि वो समय था देश निराशा की गर्त में डूप चुका था 2013-14 का कालखन देखिए देश निराशा की गर्त में डूप चुका था प्रेजाईल फायूद सब्दोस्ते में नवाजा जाता था हर दिन अख़बारों की हेड्लाइन गोटालों से भरी रहती थी देश की वपुरी अपने भविश्य के सबत में आसंकित हो गई थी ऐसे समय देश ने हमें निराशा के गहरे सागर से आशा के मोती निकालने का जिम्मा सोपा था हम सभी ने पूरी इमानदरी से प्रयास किया काम किया 2019 में इसी प्रयास पर विश्वास व्यक्त करते हुए देश ने दोबारा प्रचंड जनादेश दिया इसके बाद NDA का दूसरा कारकाल दिकास और विरासत पी गारंटी बन गया 2024 में इसी गारंटी के साथ हम जन जन का आशिरवाद लेने देश के कौने कौने में गए आज तीसरी बार जो आशिरवाद NDA को मिला है मैं इसके सामने जनता जनारदन के सामने बिनाए भाव से नत्मस्तक हूँ साथियों आज का यह पल नीजी तोर पर मेरे लिए भी भावुक करने वाला पल है मेरी मा के जाने के बाद यह मेरा पहला चुनार था लेकिन सच मानिये देश की कोटी कोटी माताओ बहनों बेटियों ने मा की कमी मुझे खलने नहीं दी मैं पुरे देश में जहां जहां भी गया माताओं बहनों बेटियों ने अभूत पुर्वस्त ने और आशिरवाद दिया और यह आख़ों में नहीं दिख सकता है देश के इतिहास में महिलाओं द्वारा बोटिंग के सारे रकोर्ट उड़ गए इस प्यार इस अपने पन को मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता यह मेरे भावों में है यह मेरे मन मस्तित के कौने कौने में रचा बसा है देश की कोटी कोटी माता और बहनों ने मुझे नई प्रेरणा दी है साथियों पिछले दस साड में देश ने बहुत बड़े फैसले लिए है राश्ट प्रसम की भावना हमें असामान ने लक्ष हादिल करने का हौसला देती है यह हमें कुछ कर गुजरने की इच्छा शक्ति उत्पन न करती है हमने दुनिया की सबसे बड़ी जन कल्यानकारी योजनाय चलाई आजादी के सब्तर साल बाद बारा करोड लोगों को नल से जल मिला आजादी के सब्तर साल बाद चार करोड गरीबों को पके घर मिले देश के 80 करोड जरुवत मंदों को मुप्त राशन की सुविधा मिली करोडों गरीबों को पांच लाख रुपे तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिली राश्ट प्रसम की इसी भावना की वज़े से जम्मु कश्मीर से तीन सो सत्तर हटी GST और IBC जैसे रिफार्म हुए बैंकिंग रिफार्म हुए हमने राश्ट हित को हमेशा सबसे आगे रखा आप याद करिये कोरोना का इतना बड़ा संकट आया हमने वही फैसला लिया जो देश हित में था जन हित में था हमने हर दबाव से अलग हटकर कदम उठाया और इसी का नतीजा है आज भारत दुनिया की सबसे तेजी से विक्षित होती बड़ी एकोनोमी है राश्ट्र पसम की यही भावना भारत को आत्म निर्भर बनाएगी साथियों हमारे सामने एक महान संकल्प है विक्षित भारत का संकल्प है दस साल के बार लगातार तीसरी बार जनता जनादन का प्यार उनका अशिरवार हमारा होसला बढ़ाता है हमारे संकल्प को नहीं मजबुती देता है नहीं उर्जा देता है हमारे विरोधी एक जूट होकर भी उतनी सीटे नहीं जीत पाए जितनी इस लोगसभा चुनाओं में अकेली बीजेपी ने जीती है मदेश के कौने कौने में उपस्तित बीजेपी के कायर करताओं को कहूंगा देश वाच्छों को कहूंगा आपकी महनत इतनी गर्भी में आपका बहाया पसीना ये मोदी को निरंतर काम करने की प्रेरणा देता है और मैं देश वाच्छों के दुमारा दोहराना चाहता हूं अगर आप दस गंटे काम करेंगे तो मोदी अठारा गंटे काम करेंगा आप दो कदम चलेंगे तो मोदी चार कदम चलेंगा हम भारतिया मिलकर चलेंगे देश को आगे बढ़ाएंगे तीसरे कारकार में देश बड़े फैसलों का एक नया अध्याय लिखेगा और ये मोदी की गारंटी है साथियों एंडिये सरकार की प्रतिबद्दता हमेशा ही समाज के हर छेत्र और हर वर्ग के विकास की रही है बीते दस वर्थों में हमने पचीस करोड लोगों को गरीबी से बहार निकाला है और इसमें एक बड़ी संख्या स्थी स्थी ओबिसी की है हम तब तक नहीं रुकेंगे जब तक गरीबी देश के अतीत का हिस्सा न हो जा रहे बुमन लेट डवलप्मेंट हमारी सरकार के गवर्णेंस मोडल के केंद्र में रहा है स्पोर्ट से स्पेस और एंट्रप्रेनर्शिप तक हम हर छेत्र में माताओं बहनों बेटियों को नए आउसर देने के लिए काम करेंगे बीते दस वर्षों में आपने देखा है हमने मेरिकल कॉलेज के संग्या दो गुने की है एम्स की संग्या तीन गुने की है स्वरोजगार और स्टार्टस में अइतियासिक बड़ोत्री हुई है हमने भारत को दुनिया का सब दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल मेनिफेक्चर बनाया है अब इलेक्ट्रोनेट्स सेमिकंडक्टर और ऐसे नए सेक्टरस में और तेजी से काम किया जाएगा हमने देश के डिफेंस प्रोडक्शन और एक्सपोर्ड को बढ़ाने का प्यास किया है हम तब तक नहीं रुकेंगे जब तक देश का डिफेंस सेक्टर आत्मन निर्भर नहीं बन जाता हम अपने युवाओं को सिख्षा रोजगार स्वरोजगार हर शेत्र में ससक्त करेंगे किसानों के लिए बीच से बाजार तक आदुनिक नीतियों को बनाने का काम और प्रास्पिक्ता पर होगा दलहन से लेकर खाज्य तेल तक हम अमारे किसानों को हर खेत्र में आत्मन निर्भर बनाने के लिए काम करते रहेंगे साथियों आने वाला समय ग्रीन एरा है हरी त्यूक का है आज भी हमारी सरकार की नीतिया प्रगती प्रक्रती और संस्क्रती के समागम की है हम ग्रीन इंडस्ट्रिलियाजेशन पर निवेश बढ़ाएंगे ग्रीन एनर्जी हो या फिर ग्रीन मोबिलिटी हम भारत को सबसे आगे ले जाएंगे भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी कौनमी बना लिक लिए एंडस्रकार पूरी शक्ती से काम करेगी भाई और भेनो आज का भारत वैश्विक समादान का हिस्सा भी बन रहा है हमने कोरोना के दोरान देखा है कि कैसे भारत की वैश्विक सिन केपिसिटी ने दुनिया को संकट से बचाने में मदद की हमारे चंद्रयान ने चंद्रमा के साउथ पोल पर लेंडिंग करके स्पेस एस्प्रोरेशन के नए रास्ते खोले है क्लाइमेट चेंज से लेकर फूड सिकूरिटी तक जो भी विशय दुनिया के सामने है भारत उनके लिए काम करना अपनी जिम्मेदारी समझता है भारत ग्लोबल सप्लाइज चेंड को स्टैबिलिटी और डाइवर्सिटी देना भी अपना दाइक्त्व समझता है इसलिए भारत आज विश्व बंदू के रुपे सबको गले लगा रहा है मुझे भी स्वास है मजबुद भारत मजबुद दुनिया का एक मजबुद स्तंब सिद्ध होगा साथ क्यों 21 सबी के भारत को आगे बढ़ना है तो उसे करप्शन पर भी लगातार तेज प्रहार करना ही होगा डिजिटल इंडिया और टेक्नोलोजी ने करप्शन का नेक रास्ते बंद किये है लेकिन ये भी सच है कि करप्शन के खिलाब लड़ाई दिनो दिन कठीन हो रही है राज नीतिक स्वार्थ के लिए जब करप्शन का महिमामनन शुरू हो जाए और इसमें निरलज्टता की सारी हदे पार हो जाए तब करप्शन को बहुत ताकत मिल जाती है इसलिए तीसरे कारिकाल में एंडिये सरकार का बहुत ज़्यादा जोर हर तरह के करप्शन को जड़ से उखाड ठैकने का होगा भाई और बहनो भाजपा के हर कार करता के लिए हमेशा से दल से बड़ा देश रहा है सेवा भाव से बड़ी राजनीती कोई नहीं हो सकती इसलिए हमें सेवा भाव को सर्वोपरी रखने की प्रंपरा को निरंतर मजबूत कर रहा है भाजपा का कार करता जन अकांख्षाओ जन भावनाओ और जन अपेक्षाओं का प्रत्रिलित्व करता है और यह हम कभी भोल नहीं सकते है जरूरी है कि समाज के हर वर्ग से और हर व्यक्ति से हम निरंतर संबाद करते रहें साथियों कुछी दिनों में देश छत्रपति सिवाजी महराज के राज्या भिशेक की तीन सो पचासवी वर्षगाट बनाएगा उनका जीवन अपने आप में इस बात की प्रेड़ा है कि देश पत पर अड़ी कैसे रहा जाता है अपने देश पत में भी हमारी महनत में कोई कमी ना रहे हम पूरी निस्टा से पूरी मांदारी से देश की सेवा करते रहे हमारे जीवन के बहुत बड़ी कसोड़ी होनी चाहिए हम सभी मिलकर देश के लिए काम करें हम देश हित को सर्वोपरी रखे तभी हम अपने लक्षों को हासिल कर पाएंगे हमारा सम्विदान हमारी गाइडिंग लाइट है इसी साल हमारे सम्विदान के 75 वर्ष पुरे होने जा रहे है केंद्र की एंडिये सरकार सभी राज्जों के साथ चाहे वो किसी भी दल की क्यों न हो मिलकर काम करेंगी विश्षीद भारत के लख्ष के लिए हम खुब महनत करेंगे जम कर महनत करेंगे हमारे पास रुकने का थमने का समय नहीं है ये राष्ट नीति के लिए एक जूट होकर आगे बढ़ने का समय है विश्षीद भारत के हमें निरंतर बड़े फैसले लेने है भारत के उजबल भविश के लिए उत्तम फैसले भी लेने है छे दसक के बाद देश के मतदाताओं ने एक नया इतिहास रचा है छे दसक बाद किसी गड़बंदन को एंडिये को लगातार तीसरी बार देश की सेवा करने का आउसर दिया है जनता जनारदन के साथ विश्वास का ये अटूत रिस्ता ये लोग तंत्र की बहुत बड़ी शक्ती है आपका आशिरवाद नए उत्सा नए उमंग के साथ काम करने की हमारी उर्जा है मैं हमारे अध्यक्षय सिमान नड्डा जी और संगठन की केंद्र की टीम संगठन की राज्जों की टीम जिले की टीम मंडल की टीम बूथ लेवल की कमिटी हो या पन्ना प्रमूर नड्डा जी के नेत्रुत्व में अनेत चुनावतियों के बीच जिस हिम्मत के साथ जिस समर्पर भाव से राश्ट्र प्रथम के मंत्र को जीते हुए इस चुनावी जंग में एंडिये को विजय दिलाई है वे सब के सब अनेक अनेक अभिनंदन के पात्र है मैं आज देश वासियों ने मुझे पर बहुत बड़ी कृपा की है भारतिये जंता पार्टी पर बहुत बड़ी कृपा की है एंडिये पर बहुत बड़ी कृपा की है मैं एक सो चालिस करोड देश वासियों का पुना आभार व्यक्त करता हूँ मैं हमारे एंडिये के सबी साथियों का भी रजय से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ मैं इस देश के महान लोकतंत्र को महान समिधान को फिर सद्धपुरवग नमुन करता हूँ मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे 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 बहुत बहुत धन्यवा झाल झाल